Delhi के मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। सर्दियां लगभग जा ही रही हैं और इसका साफ तौर पर असर ये देखा जा रहा है कि दिल्ली की हवा भी काफ़ी हद तक साफ हो रही है। हम इस समय इंडिया गेट के सामने मौजूद हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि इंडिया गेट पूरी तरह से साफ है, किसी तरह का कोई कोहरा नहीं है, कोई धुंध भी नहीं है, आसमान बिल्कुल साफ है और विजिबिलिटी भी काफ़ी हद तक बेहतर हुई है। मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि आज का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। इसके साथ ही 8 से 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी, जिससे लोगों को थोड़ी बहुत परेशानी भी होगी। बीते कई दिनों से ये देखा जा रहा है कि दिल्ली में हवाएं चल रही हैं, लोग थोड़े बहुत परेशान हो रहे हैं। हालांकि एक राहत की खबर ये है कि इससे जो दिल्ली की हवा है उसमें काफ़ी हद तक सुधार हुआ है। दिल्ली का AQI भारत सरकार के सफ़र इंडिया ऐप के मुताबिक आज एक सौ उनचास पर आ गया है। आमतौर पर ऐसा देखा जाता है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स दिल्ली का साढ़े तीन सौ के पार ही रहता है, लेकिन हवाएं चल हवाओं के चलने की वजह से इसमें काफ़ी सुधार हुआ है और ये डेढ़ सौ पर आ गया है। तो ये एक तरह से कहा जाए ये राहत की बात है। हालांकि मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि आने वाली तेईस फरवरी से लेके छब्बीस फरवरी तक पहाड़ों पर बर्फबारी होगी, जिससे पश्चिमी विक्षोभ एक बार फिर से सक्रिय हो जाएगा और जिसका साफ तौर पर असर दिल्ली में देखा जाएगा। दिल्ली में जो हवाएं चलेंगी उनकी रफ्तार 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है, जिससे यहाँ के और आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों को कुछ परेशानी भी हो सकती है। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP news, Delhi.